जय श्री कृष्ण। विश्व के सबसे बड़े online Geeta वर्गों से जुड़ने का निश्चय करने के लिए आपका अभिनंदन। आइए हम एक बार यह फॉर्म भर के देखते हैं। यहाँ फॉर्म की जो लिंक आई है वो हम क्लिक कर रहे हैं। आप चाहे तो फॉर्म की लिंक टाइप भी कर सकते हैं। हम हमारे फॉर्म के इस वेब पेज पर आ गए हैं। यहाँ पर जो सूचनाएं हैं वो सारी सूचनाएं दी गई है। याद रखिएगा ये सारी कक्षाएं निःशुल्क निःशुल्क होती है। अब यहाँ हम फॉर्म में आ गए हैं। फॉर्म में याद रखिएगा दो तीन चीज़ें। सबसे पहले फॉर्म में सारी चीज़ें अंग्रेज़ी में लिखनी है, दूसरी भाषाओं का इस्तेमाल ना करें, आगे हमें डेटाबेस में आसानी होगी। आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। इसी ईमेल आईडी पे आपके फॉर्म की लिंक आएगी। आपका जो सही ईमेल आईडी है वो डालिए। इसी ईमेल आईडी पे इस फॉर्म की कॉपी आएगी और सारे इंस्ट्रक्शंस आएंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है आपका व्हाट्सएप का नंबर। क्योंकि ये पूरे उपक्रम में हम लोग व्हाट्सएप का ग्रुप बनाकर उसी ग्रुप के थ्रू सारे मीटिंग के आईडीज़ और अलग-अलग तरह की सूचनाएं दी जाती है, इसलिए यहाँ व्हाट्सएप का ग्रुप आपको बनाने के लिए व्हाट्सएप का नंबर डालना ज़रूरी है। अगर आप भारत में हैं तो यहाँ प्लस वन नाइन वन पहले से ही लिख कर आ रहा है, आपको केवल अपना दस डिजिट का नंबर डालना है। दस डिजिट से कम या ज़्यादा डिजिट्स ये एक्सेप्ट नहीं करेगा अगर आप भारत सिलेक्ट किया है आपने तो। और सिर्फ डिजिट्स होने चाहिए। अगर आप स्पेस दे देवें या डॉट दे देवें तो वो मान्य नहीं होगा, आपका फॉर्म सबमिट नहीं होगा। यदि यहाँ प्रॉब्लम आता है तो सारा फिर से डिलीट करेंगे आप। एंटर व्हाट्सएप नंबर ऐसा लिखा हुआ आएगा, तब आप फिर से पूरे दस आंकड़ों का नंबर टाइप करेंगे। यदि आप भारत के बाहर हैं तो यहाँ पर आप अपना आईएसडी कोड चुन सकते हैं, इसको स्क्रॉल भी कर सकते हैं या फिर आप टाइप कर सकते हैं। जैसे आप नेपाल से हैं तो नाइन सेवन सेवन आपने टाइप किया और तो केवल नाइन सेवन सेवन आ गया, आपने सिलेक्ट कर दिया। अब हमें जैसे नाइन वन करना है, हमने नाइन वन सिलेक्ट किया, यहाँ तीन नंबर पे देखिए भारत आ गया है, हमने भारत का प्लस नाइन वन सिलेक्ट कर दिया है। अब मैं मेरा नंबर यहाँ टाइप कर देता हूँ। जो आपका सही व्हाट्सएप नंबर है वही आपको डालना है। इसके बाद आपको आयु अपनी एंटर करनी है। याद रखिएगा कि आप अगर आठ वर्ष से नीचे के बालकों का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो वो मान्य नहीं है। कम से कम न्यूनतम आयु आठ वर्ष रखी गई है इन कक्षाओं के लिए। इसके अलावा नीचे जो है मेल फीमेल सिलेक्ट करने के बाद आपको देश सिलेक्ट करना है। अगर ये आप भारत में हैं तो भारत सिलेक्ट रहने दीजिए, यदि आप बाहर के देश में हैं तो आपको यहाँ दूसरा देश लेना होगा। अगर भारत में है तो आपको यहाँ अपनी स्टेट लेनी है। यदि आपने किसी दूसरे देश का सिलेक्शन किया है तो उस देश के राज्य आ रहे हैं, आप उस देश का जो भी आपका राज्य है वो सिलेक्ट करेंगे। तो अभी हम यहाँ पे इंडिया सिलेक्ट करते हैं। कोई देश ढूंढना है तो आप यहाँ टाइप भी कर सकते हो, टाइप करने से लिस्ट छोटी हो जाती है। यहाँ पे हम महाराष्ट्र में मैं रहता हूँ तो हमने महाराष्ट्र टाइप करने गए तो छोटी हो गई लिस्ट, महाराष्ट्र मिल गया। अब शहर जो है हमें अपना नॉर्मल टाइप करना है, आपका एड्रेस आपको टाइप करना है।
पिन कोड हमें नीचे डालना है four one one zero three three. आप चाहे तो एड्रेस में शहर का नाम ना डाले तो भी चलेगा, ऊपर आपका शहर का नाम आया हुआ है। अब मुख्य फॉर्म का भाग शुरू होता है। यहाँ पे तीन चीज़ें हैं। सबसे पहले आपको अपनी भाषा चुननी होगी। जब भाषा चुनेंगे तभी नीचे के दोनों इसमें कुछ दिखेगा, अदरवाइज आप सिलेक्ट करेंगे तो कोई ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है। तो जब तक भाषा सिलेक्ट नहीं करेंगे उस भाषा के समय नहीं दिखेंगे। मान लीजिए हमने हिंदी भाषा सिलेक्ट की है। हिंदी भाषा सिलेक्ट करते बराबर यहाँ पर हमको चारों समय दिखा रहा है। सुबह आपको क्लास करनी है, दोपहर, शाम या रात को दस बजे का भी एक वर्ग होता है, जो आमतौर पे भारत के बाहर के लोगों के लिए बनाया गया है। आपने आफ्टरनून सिलेक्ट किया है। अब अगर वैसे ये अगर फॉर्म कभी ऊपर नीचे नहीं जाता है तो आप इसको एकदम कोने में जो ये सफ़ेद पट्टी है यहाँ पकड़ के ऊपर नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो आसानी से स्क्रॉल होता है। अब यहाँ पे टाइम स्लॉट पूछा गया है। अब आपने चूंकि दोपहर का समय लिया था, ऊपर अपराह्न लिया था, तो अब आप यहाँ पर दोपहर के समय दिखा रहा है, दो बजे, तीन बजे और एक बजे। ये सारे समय के स्लॉट हर भाषा में उपलब्ध नहीं है। प्रादेशिक भाषाओं में एक या दो ही टाइम स्लॉट होंगे, तो उस केस में आपको ऊपर में जो दोपहर, सुबह और शाम के समय है, अलग-अलग समय में जाकर आपको चेक करना होगा कि क्या टाइम स्लॉट्स अवेलेबल है और उसके अनुसार आपको टाइम स्लॉट सिलेक्ट करना होगा। तो एक बजे का समय आपको चाहिए, दो या तीन, तो हम समझ लीजिए तीन बजे से तीन चालीस का हमने समय लिया है। इसका मतलब तीन से तीन चालीस के बीच में आपका ऑनलाइन वर्ग होगा हर रोज़, सोमवार से लेके शुक्रवार तक, हर हफ्ते। और हमने ये फॉर्म सबमिट का बटन दबाया है। अगर हमने कोई चीज़ गलत भरा है तो हमें ये प्रॉम्प्ट देता है, हम ऊपर जाके उस जगह पे जो एंट्री नहीं हुई है हमने वहाँ एंट्री कर दी है। अब हम यहाँ जाके सबमिट का बटन दबाते हैं। आपका फॉर्म देखिए सबमिट हो गया है। यहाँ नीचे कुछ नंबर दिखाई दे रहे हैं। आप अगर आपको एक नवंबर तक के दो नवंबर तक नहीं जोड़ा गया तो आप इनसे कनेक्ट करेंगे। ऊपर से देखते हैं your form has been submitted. अब इसमें एक नंबर आया है, रजिस्ट्रेशन नंबर सोलह हज़ार सात सौ पंद्रह। इस नंबर को संभाल के रखिएगा, ये नंबर हमारे सारे फ्यूचर कम्युनिकेशंस के लिए काम आएगा। अब यहाँ नीचे जाइएगा, online Geeta classes, आपकी बैच, आपने जो टाइम सिलेक्ट किया है वो टाइम, भाषा, आपका नंबर, ईमेल आईडी जो भी हमारे पास रजिस्टर्ड है वो दिखाई दे रहा है। यहाँ सूचनाएं दी गई है। एक बात याद रखिए, ये बैच तीन नवंबर से शुरू होगी तो आपको दो नवंबर के पहले ग्रुप में ऐड किया जाएगा। तब तक कोई तरह के आपके तरफ से कोई भी चीज़ करने की अपेक्षा नहीं है। जब ग्रुप में ऐड किया जाएगा तभी सूचनाएं दी जाएगी।
यदि दो नवंबर तक आपको ग्रुप में नहीं ऐड किया जाता है तो नीचे है, इनमें W A dot M E आपको जो नंबर दिया है इस पर सिर्फ क्लिक करेंगे तो आपके व्हाट्सएप में इनके लिए मैसेज छप जाएगा। मैसेज जो ओपन होगा उसके अंदर कृपया अपना नाम डाल के भेजिए और बताइए कि भाई हमें ग्रुप में ऐड नहीं किया गया है। कृपया दो नवंबर के पहले इनमें से किसी भी व्यक्ति को मैसेज ना करें और आपको मैसेज ही भेजना है उसके बाद भी। इस तरह से आप इस वर्ग से जुड़ जाएंगे, उसके आगे आपको सारी सूचनाएं आपके ग्रुप में मिलेगी। धन्यवाद।